कितनी जोटिया हैं आज बिगरी के लिए 6-7 जोटिया हैं तो रेट भी साथ-साथ बिल्कुल बताएंगे जी तो इसका क्या कुछ समोल बाओंगे हैं इसका फिक्स पाइजर इसमें एक रुपया भी कम जादा नहीं होगा पिछान में जारोगे एक रुपया भी नहीं करोगे एक रुपया नहीं होगा नमस्कार पसूपालक साथियो सबागत करते हैं आपके अपने जैसिंग यादव फारंपे आज की कवरेज लेकर क्या रेजिक गाउं बुर्टाना जिला विवानी अरियाना से आज की वीडियो में बहुत ही सांदर जोटिया दिखाएंगे बई एक से एक सांदर जोटि दो दात मूँसे और साथ से आठ जोटिया जो भाई का जो बिकरी का काम है अच्छा पसूदन रखते हैं बाई और पूरी की पूरी जानकारी बाई साब से लेंगे इससे पहले जो भी बाई अपना पहली बार कवरेज को देख पा रहे हो चैनल को स करें तक आने वाली नूँ वीडियो आप भाईयों तक पहुंच सके जो भी डिटेल है बाई साब से लेंगे नमस्कार बाई साब और जी क्या चाल है तो दर्सकों को देखने वाले को राम राम बाई तो कितनी जोटिया है आज बिकरी के लिए 6-7 जोटिया है तो रेट भी सब्क्राइब बचचा दीए 12 लिटेर रहे खीलों से बहुत है तीन-दिन की बाई है खील खाली होतीव 12 किलों से उट्टिया है और दूसरे बैयात में और यह देख ज़िए जो शिंगों की बनावट है काफी साफ़सुत्रा पुसुदन है और खीली का जो अड्र है वह आ मैं वीक तो पुठा है बहुत ही बढ़ी हैं और जो दो तिन बाए जो जो adjust yeah तो छो प्रमा गाइब में हो। 2-3 मे का गाई होती है ओल कि और जो सस्टी चलता है किरे लिए फिर बाद THE कंडर करते हैं कि उसकी खीस से काली हो तुया स्पाइब ज άλλा ने बैड़ता दूद का ढ़िए हो जागजादा होता है जाग जागजादा बैड़ता हुआ लीटरमें जादा उद्धा प्रच多 तो उसमें थोड़ा हब वजन कम देखने को मिलता है उसके तो चाहे ठंडा करके तोले और चाहे वो ताजा तोले तो उसका वजन हमें कम देखने को मिलेगा तो जो भी बाते हैं सचाई के साथ करते हैं तो कितना दूद लमसम मानने हैं इसकी उमीद कर रहे हैं सत्रा से अठारा किलो दूद की जो उमीद कर रहे हैं और सभी पसुपा लग भाईयों को पता है जैसी जो कवरेद होती है बिल्कुल ओरजिनल होती है बच्चा क्या है साथ मेंशा कटड़ा है नए कैमरा बढ़ा करके जूम करके नए पसुदन हम दिखाते हैं जो रियल है व फुल साइज बोडिवेट में हैं बहुत भी बढ़िया तो दो नमबर पर है इसकी क्या कुछ डिटेल है जी यह थाटा इमरा बाचा तीसरे ब्यात की अच्छा यह खीश से खाली सुबह की है यह देखिजी है और खीश से खाली सुबह की है बई और जब अपने अपने तो क्या कुछ दूद की रिपोर्ट है कितने दूद से उठी है इसमें दो दो लग मान के चलों 11 लिटर जी कितना दे देगे लाग बग यह दे देगी 16-17 किलो तो क्या कुछ समूल पाऊ रहेगा जी इसका एक लाग पच्छी जार एक लाग पच्छी जार पी है इसे बढ़िया है और जो तीन नंबर पर देख पा रहे हैं जी तो इसकी क्या कुछ से टीटेल है जी फरस्ट आइमर जी अच्छी पहले ब्याद की मुह से चारदात फरस्ट आइमर जो टीए बिल्कुल चोटा सिंग लिए वे और आइट लंबाई की बहुत ही सांदारा जो पी का गैप है तो यह भी पहुत ही अच्छा देखने को मिल ले तो इसका कितने दिन की बैई होगी वाई साफ दिन की बैई 11 लिटर दूद मोक्य पर त्यार है, साथ में कटली, यह कटली है ना, यह कटली जी साथ में, साथ दिन की ब्याई होगी, और जो दूद है 11 लिटर, और जो पहले बयात का पसुदन है, जो थण dys, तरह चैकर के लिया देखें जी जो पहले बयात का जो थण reduce their quality है, वो ऐसी तो इसकी क्या कुछ उमीद कर सकते हैं दूदगी चोदा की लेटर देगी क्या कुछ मुल भाव है एक लाख पच्छी जार रुपी दो बाई रेट रख रहे हैं तो रेट बिलकुल ही फिक्स है अच्छा अच्छा बाई का कहना भीवा 1500 मान समान हो जाएगा ज्यादा वो नहीं है और यह देखे जी चैर नंबर पे सेकेंड टैमर और मुह से कहता है जी मुह से चैर आता है सेकेंड टैमर और चैरे को देखते वे देखो फेश्ट नेमर लग रही है बिलकुल छोटा सिंग लगया है बहुत ही बढ़िया यह देखे जी लंबाई बहुत ही बढ़िया है साप सुत्रा पसुदन जितना भी है जो अड्र है वो देखे जी पैरों का बीच का टाइट अड्र लिये वे है थड़ों का गैप काफी अच्छा देखने को मिल लिया वही यह देखे देखे द बच्चे को जनम दिया था दो दिन की बैई होगी और साथ में पलस कट्ड़ी है और खुद भी कट्ड़ी जैसे लग रही है और साथ में भी कट्ड़ी ले रही है और यह देखे जी तो घीच से खाली 11 लिटर तो यह कितनी इस से कितनी दूद देदेगी देखे जी तो यह देखे जी बहुत ही बढ़िया तो दातों में च्छे है इसका क्या कुछ रेट इसका एक लाग पत्चीजार पी बहुत ही बढ़िया जी तो पांसो नमबर पे देख पा रहे है जी सेकंड टैमर और शरीर पे जस्ता हुआ बिलकुल गोल्ड सिंग लंबी ग है यह देखे जी बहुत ही बढ़िया बिलकुल पैरों का टाइट अडर लिए वे जी पैरों कभी इसका साफ सुत्रा पसूद निया देखे जी और बिलकुल जैड बलैक तो इसकी क्या कुछ डिटेल है बताएं च्यार दिन की बैई बारा लिटर दूद निचे कटड़ा है यह देखे जी गोल्ड चींग है और जितना भी पसूदन रखा है बाई ने साफ सुत्रा ही तकरीबन पसूदन देखने को मिला भई सारी की सारी ताजा बैई हुई और जो आगे तक जो अडर लगया है यह देखे जी पंदरा से पीश दिन अपने पूरे पिक पे आएंगी तो बहुत ही अच्छा जो नीचे का जो सिस्टम बनके आएगा तो कितनी दूद की उमीद कर सकते हैं सोड़ा सतरा किलोग उमीद कर रहे हैं तो क्या कुछ समूल बाओ है एक लाएप सिर्फी जार पे तो लंसं लंसं एक लाह पचिछी आर्पे की तकरीवन तकरीवन तीन सी चार जो किया देखने को मिली तो यह देख जी इसकी क्या कुछ डिटेल है जी सेकेंड टाइमर है ज जी और जो नीचे का जो सिस्टम बेलकुल टाइट अडर लिये वे है पत्थर की तरह जो थनों का गैफ है काफी साब शुत्रा देखने को मिला गई यह देखें बहुत ही बढ़िया यह लिया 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 माद्यम हाइट का जो पसोदन देखने को मिला भई और है बताना चाहूंगा भी हाइट दूद के उपर निदारित नहीं है दूद पसूदन जो समता है वही निकालता भई यह देखें धनों का गैफ है काफी साब सुत्रा तो क्या कुछ डिटेल है किस कब बैई है जी यह चोट्था पांजम दिन की बैई होगी जी ब जी ओर सेक्ट टाइमर है ना आज अच्या चाहिए जी यह तो दार्चवाई में कैसी है तो शूपर है जी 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 पीचान माजार भी फिचान माजार भी पीचान माजार भी पांचा एक ओर एक और झाम क्योंकि हम ने लेकर कह रहे हैं जी सांदार फिलकुत छोटा सिंग की गठडी तो इसकी क्या को से डीटेल है बाई सब्सक्राइब है अब बच्छा दिया हैं जो नेशनल चैंपिन बुल बहुत ही अच्छा बुल है बाई जी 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 तो यह देखें जी बिल्कुल छोटा सिंग लंबी गर्दन पीट कुठा का पिसांदार एक से नेट गटा पहले अभी अभी बच्छे को जनम दिया है और जो थनों की बनावट है यह देख पारेजी पैरोग अभी इसका टाइट अडर लिये हुए है और जो प तो पारेजी का टाउट पाइच और यह देखी है बहते हैं जो कि इस थाट अंगड़ं चेÓं तो यह मैं ने निजेज निकाले मेंड़ा अच्छाव लगार त। पेले बच्छेय को फुल पिला दिया अजुछ निच на台ा पैयात जाप लुगारे निकाला यह देना की आफ तो किटनी उमीद कर सकते हैं? ओमीद या 13ाल दुदव्य राम से ढेगी और दातों में कतनी है? मूँ से 2 दात है, मामू के दूद लात है कुछ पता है? में कुंगड से ही ले हैं अर्जू की बिंत của ते दी कुंगड से है है और साथ में कुंगड़े जो बुल है अरजुन उसकी एक अटड़ी है तो बहुत ही सांदर तो क्या कुछ से मुलवाव है एक लाग पत्ची जार गिदेंगे एक लाग पत्ची जार पे गिदेंगे फिल्कुल फिक्स है एक रुपय यह कम नहीं है कोई कम जादा नहीं आच करें भई और कॉमेंट में जरूर बताना भई ताकि हमारा भी होसला बढ़ता रहे किसी वीडियो में कोई कमी हो जैसी बनती है वैसे कॉमेंट करके जरूर बताया करें भई सभी पसुपालक भईयों को नमस्कार